इस दौरान ममता बैनर जी ने कहा कि यूपी से बीजेपी को हराना जरूरी है बीजेपी यूपी में हारी तो समझो हर जगा हारी ममता ने कहा कि यूपी में खेला हुबे मंगलवार को जब लखनों में बेज़ेपी अपना संकल्प पत्तर जारी कर रही थी ठीक उसी समय लखनों में ही एक बड़ा सियासी मेल मिलाप हो रहा था पश्चिम बंगाल की मुखमंतरी मम्ता बनर जी एस पी मुखिया अखलेश यादों के साथ मंच साजा कर रही थी मम्ता बनर जी के आने से अखलेश यादों का हाऊसला बढ़ा दिख रहा था तभी तो बातों बातों में उन्होंने पीम पर तंज कस दिया कल आदने दीदी बंगाल से उड़कर के उत्तर प्रदेश आ गई लखनव आ गई लेकिन दिल्ली वाले यूपी नहीं आ पाए कहा कि मौसम खराब है सच में भाजबा वालों के लिए यूपी में मौसम खराब है दीदी के आने से तो भाजबा के संकट के बाधल और भी गहरा गए हैं इस बार भार्दी जन्ता पार्टी का जूंट का जहाज उत्तपदेश में नहीं उतर पाएगा अखलेश यादव ने तो कहा कि बीजेपी की हारते है और दस मार्च को जीत की खुशी में रोशोगुल्ला खाया जाएगा पशिम मंगाल के चुनाओं में अखलेश ने मम्ता का साथ दिया था जिसे मम्ता ने याद किया और कहा कि सब को इकठा होकर बीजेपी को हराना है सबसे बड़े सूबे से बीजेपी गई तो समझो हर जगचे गई मम्ता ने दोराया कि यूपी में एक खेला होगे और चुनाओं में आप एक कट होकर आप समाजबादी पार्टी को जिताइए और बीजेपी को हराइए ए बात कहने के लिए मैं लकनों में आई हुई है फिर तीन तारिक को हम बड़ा नुशिबे भी आएंगे मम्ता ने आरोप लगाते हुए कहा कि सिर्फ बीजेपी की ही रैली हो सकती है बाकी पार्टीयों की रैली पर रोक लगी रहती है लेकिन इस मुलाकात पर बीजेपी की प्रतिक्रिया कुछ इस तरह से है 2017 में देखे जब कांग्रेस का और समाजवादी पार्टी का गटबंदन हुआ कांग्रेस का सूपड़ा साफ हो गया समाजवादी पार्टी भी साफ हो गया फिर लोग समा में सपा बसपा का गटबंदन हुआ ममता बनर जी ने केंद्र पर आरोप भी लगाया कि बंगाल की तरह ही सिंट्र एलेजन्सी चुनाव के नाम पर बहुत टॉर्चर करेगी ममता ने का जो बंगाल ने करके दिखाया यूपी भी वही करके दिखाये टीम न्यूज स्टेट